दोस्तों, तो आज एक सवाल लगाते हैं हम। यहाँ पर आप देखेंगे कि हमने एक रॉड लिया हुआ है, जिस रॉड का जो रेडियस ऑफ क्रॉस सेक्शन है सर्कुलर है और जो रेडियस वेरी कर रहा है लेंथ के अक्रॉस। तो यूजुअली हम क्या देखते हैं कि अपने स्कूल लेवल या रेगुलर जो सवाल होते हैं उसमें Cross Section Area uniform होता है। तो हम लोगों ने इस तरह से ये रॉड ली हुई है और इस रॉड का दोस्तों हम लोग मान लेते हैं यंग्स मॉडुलस दिया हुआ है मटेरियल का, जो कि वाई है। अब हम लोगों को यहां पर निकालना है कितना ओवरऑल चेंज इन लेंथ है। ऑलराइट दोस्तों, तो चलिए इस सवाल को हम लोग सॉल्व करते हैं। अब सबसे पहले आपको यहां पे ये पता करना पड़ेगा कि अंदर कितना स्ट्रेस है इस रॉड के, क्योंकि जब मान लेते हैं कि अगर आपके पास ये यूनिफॉर्म रॉड रहती और इसको मैं एक जगह से ऐसे पकड़ लेता यहां से और इस डायरेक्शन से फोर्स लगाता, तब तो क्लियर कट यहां पे कोई डाउट नहीं है दोस्तों कि अंदर वही स्ट्रेस होगा जो यहां पर होगा। लेकिन यहां पर कितना स्ट्रेस होगा वो निकालने के लिए हम लोगों को थोड़ा सा मेहनत करनी पड़ेगी। तो चलिए दोस्तों देखते हैं हम कैसे इसको डील करेंगे। तो सबसे पहले क्योंकि आप यहाँ पे इंटरनल फोर्स निकालने की कोशिश कर रहे हैं तो आपको एक इसका कटआउट लेना पड़ेगा इस तरह से और देखना पड़ेगा कि इंटरनल फोर्स कितना है इस कटआउट में। तो दोस्तों आप ये देखेगा कि राइट हैंड साइड में कैपिटल एफ फोर्स लग रहा है, तो क्योंकि ये जो कटआउट है यहां से मैंने काटा है इसको, ये रेस्ट पे है, तो यहां पर भी एक इक्वल एंड अपोजिट फोर्स लगेगा दोस्तों। ऑलराइट, ताकि नेट फोर्स इसका जीरो हो जाए। तो फोर्स हर जगह जो स्ट्रेचिंग फोर्स है इनसाइड वो सेम है, लेकिन क्योंकि ये जो रेडियस है ये डिपेंड कर रहा है आप कितनी दूर पे हैं, तो आपका जो फोर्स एफ है कांस्टेंट तो है, बट आपका जो स्ट्रेस है वो कांस्टेंट नहीं है। तो स्ट्रेस होगा आपका F divided by pi into R square, जो रेडियस यहां पर है आपका। तो इसलिए हम लोग ये मान के चलते हैं कि हमने एट अ डिस्टेंस एक्स पे, यहां से हमने एक्स डिस्टेंस पे स्ट्रेस निकाल रहे हैं दोस्तों। तो एक्स डिस्टेंस पे कितना रेडियस है इस रॉड का, सबसे पहले हमें वो निकालना पड़ेगा। तो उसको निकालने के लिए आप एक, आप किसी भी तरह से निकाल सकते हैं, बहुत सारे तरीके हैं उसके। एक तरीका ये है कि आप मान लीजिए एक राइट एंगल ट्रायंगल इधर ले लीजिए।
तो इस तरह से आप कंसिडर कर लीजिए। ऑलराइट, सो ये जो डिस्टेंस है दोस्तों, ये डिस्टेंस, ये डिस्टेंस अगर मुझे पता लग गया तो उतना ही डिस्टेंस वो नीचे भी इंक्रीज होगा रेडियस में, क्योंकि सिमिलर काइंड का मैं राइट एंगल ट्रायंगल नीचे भी कंसिडर कर सकता हूं। ऑलराइट, तो अगर मुझे ये डिस्टेंस पता लग गई तो ये डिस्टेंस भी उतनी ही होगी और जो रेडियस होगा वो इसके हिसाब से मैं निकाल लूंगा। तो सबसे पहले दोस्तों इस डिस्टेंस को मान लेते हैं, ये डिस्टेंस है आपका y। ऑलराइट, आप कुछ भी मान सकते हैं। अब आप देखेंगे कि one two, let me name it, three four five, आपको क्लियरली यहां पे दिख रहा होगा कि ट्रायंगल वन टू फाइव जो है सिमिलर है ट्रायंगल थ्री फोर फाइव के। ऑलराइट, तो आप रेशियो ऑफ साइड्स यूज करके आप यहां पर निकाल सकते हैं side length one two divided by the side length one to five is equal to side length three four divided by side length four to five. Alright, तो भाई वन टू टू डिस्टेंस कितना हुआ? वन टू टू डिस्टेंस निकालने के लिए आपको सिंपली यहां पर देखना है कि इस साइड पे ये जो लेंथ है, टोटल लेंथ दी हुई है वो टू टाइम्स ऑफ रेडियस है, टू आर टू है, और इस साइड पे ये लेंथ टोटल हो गई आपकी टू आर वन। तो इन दोनों के बीच में जो डिफरेंस है वो two times of R two minus R one है। इन दोनों के जो डिफरेंस क्या है दोस्तों, इन दोनों के बीच में जो डिफरेंस है वो ये लेंथ और इस लेंथ का है। तो अगर मैं इसका हाफ कर दूं तो वो मेरी वन टू टू डिस्टेंस आ जाएगी। ऑलराइट, तो आई होप आप समझ पा रहे होंगे। वन टू टू डिस्टेंस जो आएगी मेरी दोस्तों, वन टू टू डिस्टेंस आएगी मेरी R two minus R one के। ऑलराइट, तो यहां पर मैं बस सब्स्टिट्यूट कर देता हूं values. One to two is equal to R two minus R one, one to five is total length, three to four मेरा y है divided by four to five x है। ऑलराइट, सो यहां से मेरा दोस्तों आ जाएगा y is equal to x by L R two minus R one. और थोड़ा सा आप यहाँ पे ज्योमेट्री में ध्यान देंगे तो इस डिस्टेंस पे जो रेडियस आएगा।
ये जो मैंने अभी मार्क किया वर्टिकली ब्लू लाइन से, ये इसका रेडियस है। उस रेडियस की जो वैल्यू आएगी वो आर वन ये वैल्यू प्लस वाई के बराबर होगी, है कि नहीं? So R is equal to R one plus Y, that is X by L, R two minus R one. तो यहां पे दोस्तों हमने आर निकाल लिया है जो कि इसके बराबर है, और उस लोकेशन पे जो स्ट्रेस होगा वो होगा F divided by pi R square, जो कि pi into R one plus X by L R two minus R one the whole square है। तो थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स एक्सप्रेशन आ रहा है दोस्तों, बट आई होप ये जितने भी स्टेप्स हैं काफी ऑब्वियस टाइप के आपको दिख रहे होंगे। ऑलराइट, तो ये आपका स्ट्रेस हो गया। अब दोस्तों ये जो स्ट्रेस है ये मेरा आर डिस्टेंस के साथ वेरी कर रहा है, और क्योंकि ये आर डिस्टेंस से वेरी कर रहा है मुझे एक डिफरेंशियल एलिमेंट लेना पड़ेगा ताकि मैं अपना जो वेल नोन फॉर्मूला है कि भाई यंग्स मॉडुलस से स्ट्रेस बाय स्ट्रेन वो यूज कर सकूं, नहीं तो वो हम फॉर्मूला नहीं यूज कर पाएंगे। तो दोस्तों हम यहां पर एक छोटा सा एरिया ले लेंगे इस तरीके से, ये थिकनेस है उस एरिया की, तो इस थिकनेस की जो है स्ट्रेस, यहां से एक स्ट्रेस लग रहा है जो कि सिग्मा है, और दूसरे साइड भी सेम स्ट्रेस से इसको पुल आउट किया जाएगा। ऑलराइट दोस्तों, तो यहां पर हम अब ये अगर मान लीजिए आपका dx विड्थ है, तो मैं अब ये मान ले, लेता हूं कि change in dx due to stress मैं मान लेता हूं dl है। तो अगर मैं dl को इंटीग्रेट करूंगा तो मेरा टोटल चेंज इन लेंथ निकल के आएगा। ऑलराइट, सो जो वैल्यू है यंग्स मॉडुलस की दोस्तों वो होती है स्ट्रेस बाय स्ट्रेन के। स्ट्रेस कितना है? स्ट्रेस हमने ऑलरेडी निकाला हुआ है, ये एक्सप्रेशन है तो मैं उसको वापस नहीं लिखूंगा। दिस डिवाइडेड बाई इप्सिलॉन कितना है, चेंज इन डीएक्स। मैं इस रॉड की बात कर रहा हूं दोस्तों, मेरा रॉड एक डिफरेंशियल एलिमेंट ही है, उस रॉड की लेंथ डीएक्स है और उस डीएक्स का चेंज डीएल है, सो डीएल बाई डीएक्स।
ऑलराइट दोस्तों, तो यहाँ पर आप पाएंगे कि dl is equal to sigma by y dx। अब मुझे दोनों साइड इंटीग्रेट कर देना है और आप देखेंगे कि आपका आंसर आ जाएगा। ये आपका जो है चेंज इन लेंथ है दोस्तों। X की जो वैल्यू है आपको तो पता ही है, रॉड की लेंथ जीरो टू एल यहाँ पर चेंज होगी। तो थोड़ा सा यहाँ पर इंटीग्रेशन आपको ध्यान से करना पड़ेगा। सिग्मा की वैल्यू आपको ये सब्स्टिट्यूट करके इस चीज को आप इंटीग्रेट करेंगे। ऑलराइट, तो आई होप आप इस क्वेश्चन की physics बहुत आसानी से समझ पा रहे होंगे। ऑलराइट, तो ऐसे ही मैं आपके लिए अलग-अलग वीडियो लेके आता रहूंगा। Thanks for watching.